नमस्ते प्यारे साथियों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सावित्रीबाई फुले पर बहुत ही सरल और सुंदर भाषण। तो देर न करते हुए आइए भाषण की शुरुआत करते हैं, जो कुछ इस प्रकार से है। सहा जिन्होंने कीचड़ गोबर पत्थरों की मार, सहा जिन्होंने कीचड़ गोबर पत्थरों की मार, उतारना चाहा समाज से पिछड़ी सोच का भार, उतारना चाहा समाज से पिछड़ी सोच का भार। भारत की पहली महिला शिक्षिका जो है कहलाती, कन्याओं की शिक्षा के लिए समाज से भी लड़ जाती। आज के कार्यक्रम के सम्माननीय अध्यक्ष महोदय, यहाँ उपस्थित गुरुजन और मेरे दोस्तों, आज 3 जनवरी यानी सावित्रीबाई फुले का जन्मदिन। महान समाज सुधारक ज्योतिबा फुले, इनकी पत्नी यानी सावित्रीबाई फुले। सावित्रीबाई का जन्म 3 जनवरी 1831 को सतारा जिले के नायगांव में हुआ। वे बचपन से ही बहुत साहसी और बुद्धिमान थी। ज्योतिबा ने पुणे में लड़कियों के लिए पहली पाठशाला खोली। उसमें पढ़ाने का काम सावित्रीबाई स्वयं करती थी। समाज के कुछ लोग लड़कियों को पढ़ाने के विरोधी थे। शुरू में लोगों ने सावित्रीबाई को बहुत तकलीफ दी, किंतु बाद में सब उनका आदर करने लगे। पहली महिला शिक्षिका होने का मान उन्हें मिला। आज हम सब लड़कियां पाठशाला में हैं, इसका श्रेय केवल सावित्रीबाई के अथक प्रयासों को। 10 मार्च 1897 को सावित्रीबाई फुले का स्वर्गवास हो गया। सचमुच वे एक महान समाज सेविका थी। इतना कहकर मैं अपने शब्दों को विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। साथियों, आशा करती हूँ आपको यह भाषण बहुत पसंद आया हो। साथियों, सावित्रीबाई के इस महान कार्यों के लिए और देश के लिए इस धमाकेदार भाषण को एक लाइक तो बनता ही है। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.